जोहार साथियो जहारकन के साथ इसाथ नेशनल लेबल के इंपोर्टेंट करेंट अफेस डिसकसन में डिसकस करने वाले हैं आज अठाइस जुलाई के इंपोर्टेंट करेंट अफेस इस वीडियो में बात करने वाले हैं जहारकन के साथ इसाथ नेशनल लेबल के सबसे दर चर्चान होते हैं aa देखते हैं आज का सबसे पहला कोस्ट्ट पिसा एकट पंचायत एकस्टेंसन nita रिया और यह यहारकन सपाफिक यह अंभी है जहारखन पंचायत उपबंद अनुसूची छेतरों पर विस्तार नियावमली 2022 ध्यान रखने वाली बात यह है कि आपको बताना है इन में से कौन सा स्टेटमेंट गलत है इस्टेटमेंट मैं एक बार पढ़ देता हूँ खनन पट्टा के लिए खनिज विभाग को ग्राम पंचायत से सलाह लेना अनिमार होगा मतलब कि जो खनन पट्टा है खनन करने का जो परमीशन है क्तरा से वो खनिज विभाग को लेना पड़ेगा किस से क्राम पंचायत से दूसरा लगु जल निका है जो भी लगु जल निका है कहने को बलब तालाब हो गया पोखर हो गया ठीक है साथी साथ लगु खनिज मादक द्रवित और प्रक्रतिक संसाधन जो भी गाउं में होंगे उनकी अधिकार की प्रकृती मतलब की उनका जो राइ जो जो पर यहां होगा उन एरिया में होगा जहां पर सेडियूल फाइब जहां पर सेडियूल फाइब के तहद मनसुची पांच के तहद एरिया जो है वो बनाया गया है जो विशेज रूप से जनजातिय छेतर के एरिया है इसमें क्या किया जाता है डिरेक्ट चुनाओ कराने की बात नहीं की गई थी यहाँ पे काउंसिल बनाया जाएगा जनजातियों की जो समू है उसका काउंसिल बनाया जाएगा और यहाँ पर जो परमपरागत सासन बेवस्ता चलाई जा रही है जैसे ढोकलो सोहर सासन बेवस्ता और उसके बाद आपका मान जी सासन बेवस्ता ठीक है उसके बाद मुंडा मान की शासन वयावस था, ठीक है? तो इस तरह है कि जो जारकन के परणपरागत सासन वयावस था है उसी के अधार पर वहाँ पर सासन किया जाएगा और वहाँ के जो भी खनीज होंगे, लघू-खनीज होंगे या फिर मुह पर के जो जल लगुजल निकाए है उन सभी पर अधिकार ग्राम पंचायत का ही होगा सरकार को पहले उसे परमिसन लेना पड़ええगा तभी जो है उनका यूज राजिसरकार अपने अनुसार कर सकती है तो यह जी ध्यान रखना है बालू पर भी जो है वो अधिकार उन्ही ग्राम पंचायत का होगा और खनन की बात मैंने कर ही ली ठीक है तो इस प्रकार का जो अधिकार होगा वो ग्राम पंचायत को दिया जाएगा वैसे एरिया में जो अनुसुची छेतर है सेड्यूल 5 के तहत आते हैं ठीक है जारखन में जारखन और उडिसा दो ऐसे राजिये हैं जहां पर ये पेशा कानून अभी तक लागू नहीं किया गया है और केंद सरकार ने रिमाइंडर भी बचाता है जारखन सरकार और उडिसा सरकार को कि ये दि आप आने वाले दिनों में पेशा कानून को लागू नहीं करते हैं स्टेट में तो फिर आपको जो पंदरहुआ बित आयोग अभी कौन सा बित आयोग पर चल रहा है तो डेफिनेटली अनसूची जनजातियों के छेत्र में उनको लाब होगा और जो भी पुरानी सासन बेवस्ता है उनको फिर से बहाल करने में मदद मिलेगी तो इस तरीके से जो है आपको ये सब चीजे ध्यान रखनी है इस प्रोपा चीज से जुड़ी है बात करते हैं आग होता है वो सब ग्राम सभा के अंटर्जगर्थी आएगा ठीक है तो ये चीजे आप लोगों को ध्यान रखनी है और इसका मुख्य अधिकारी कौन होगा इस कमीटी के दहत बनने वाला जो मुख्य अधिकारी होगा वो होगा जो पंचाय सची होता है ना जिसकी हाली में नि कर निगम द्वारा सुखा कचरा निप्तान के लिए मैटेरियल रिकबली प्रांट 12 अस्थानों पर लगा जा रहा है और ए psychopath कचरा ऊंको सहरों में ही निक्तान दिया जाएगा और तो जहां पर उनका recycling होता है या फिर उनको फोड़ा सा सुध क्यार के जो है आगे काम किया जाता है तो ध्यान रखेगा राची नगर निगम 12 अस्थानों पर लगाएगी material recovery plant material recovery plant ठीक है और राची नगर निगम अपनी जो dumping याड है वो कहाँ बनाई है जीरी जीरी राची में एक अस्थान है और यहाँ पर गेल गेल solid waste management system लगा रहा है ठीक है और इससे gas का उत्पादन किया जाएगा ठीक है gas का उत्पादन किया जाएगा और इसको management कोन करेगी गेल करेगी gas authority of india limited कोन करेगी gas authority of india limited ठीक है और वहाँ पर जो है gas का उत्पादन किया जाएगा और बाद में उसे गेल बेच भी सकती है ठीक है ध्यान रखने वाली बात यह है बात करते हैं अगले question की अगला question है पधान मंत्री मोधी द्वारा किसान समरिधी केंदर का उत्गाटन किया गया जारखन में कुल कितने किसान समरिधी केंदर खोले जाएगे तो ध्यान रखना है जारखन में कुल किसान समरिधी केंदरों की संख्या 1607 होगी और मोधी जी ने इसका उत्गाटन किया है ठीक है और पूरे देश में ये खोले जाएंगे जहारखन में विश्च वर से आप लोगों को ध्यान रखना है 1607 किसान समरेधी के अंदर खोले जाएंगे एक्च्वली ये दुकान ही होंगे जिनको किसान समरेधी के अंदर के रूप में बदला जाएगा इसे प्रोपर इतना ही जानकारी आप लोगों को रखनी है, बात करते हैं अगले question की अगला question है, जार्कन सरकाद्वारा समधान योजना, कैसा समधान, कर समधान, कर समधान योजना को 6 महना का विस्तार दिया गया है, इसके तहट अब तक कितनी रासी वसलु की जा चुकी है, तो ध्यान रखेगा इसके तहट अब तक 250 करोट रुपे की वस्वल की जा चुकी है टार्गेट है 500 करोट रुपे का इसलिए इसका टार्गेट को जो है 6 मैने के लिए बढ़ा दिया गया है और कर समधान योजना की बात हम लोग करेंगे ठोड़ा डिटेल में तो देख लीजिए यह है कर समधान योजना का गजट मैं आप लोगों को डारेट जो है वो ओफिसियल जो डोकुमेंट है वही दिखाने का कोसिस करता हूँ ताकि आप में कोई भी कन्फूजन ना रहे और मार्केट में जो कुछ लोग है जो मनसों बता देते हैं वो सब का कन्फूजन आपको ना हो डारेक्το आप गजट ही देख ले डारेक्ट आप ओफिसील डोकुमेंट ही देख ले तो आप लोगों को ज़्यादा सहो लेत होंगी चीजों के ऊपर विश्वास करने में तो आप देख सकते हैं बजट स्पीच 2015 के तहट जो 2015 और 2016 के तहट आई थी 2015 और 16 के लिए जो budget की speech आयी थी वो कब आयी थी 2015 में इसी में कर समाधान योजना की बात की गई थी और इसे लागू किया गया था 26 जुन 2015 को 26 जुन 2015 को जारखन में इसको लागू किया गया था ठीक है और इसमें क्या होता है तो one time settlement होता है जैसे कि मान के चली आपका कोई business है उस business में आप tax pay करते हैं और आपका किसी वजह से वो tax जो है न वो pay करने में गलत हो गया और आपका tax का burden बढ़ता गया देरे देरे आपने payment नहीं किया तो आपके उपर बहुत बढ़ा tax का बोज बढ़ जाएगा फिर आप जो है court में case करेंगे ठीक है तो ये सब चीज ना हो और साथी साथ एक बार में settlement हो जाए one time settlement हो जाए ठीक है इसी के लिए ये जो करसमधानी होजना है ये शुरूख किया गया था ध्यान रखेंगा one time settlement के लिए करसमधानी होजना जारकन सरकार द्वारा 2015 में रगवर दास के सरकार के द्वारा शुरू किया गया था उसी का extension होते होते चलते चलते हम लोग यहां तक पहुँचके हैं और अब 6 मंत का विस्तार और भी दे दिया गया है ध्यान रखेंगा कर से जुड़े होए ट्यक्स से जुड़े होए और इसमें 35,000 करोड 35,000 करोड से भी ज्यादा की रासी जो है वो फसी भी है ठीक है बात करते हैं अगले question की तो इसलिए जो जहारकन सरकार कोसेश कर रही है कि जो फैसे पैसे हैं उसका कुछ पैसा जहारकन सरकार को मिल जाए वापस जिससे ठोड़ा सा फाइदा जो है वो जहारकन को हो जाए बात करते हैं अगले question की अगला question है जहारकन University of Technology के अंतरगत कुल कितने engineering college आते हैं ध्यान रखना है आपको engineering college बताना है तो ध्यान रखना है इसके तहत कुल 16 engineering college आते हैं साथे साथ 40 pole technique college आते हैं 40 pole technique college जो है जहारकन University of Technology के अंतरगत आते हैं यह ध्यान रखना है दो pharmacy college और एक आपका management college आता है ठीक है एक management को ले जाता है और इसके नए जो कुलपती बनाए गया है वो बनाए गया है D.K. Singh कुन बनाए कुलपती दीके सिंग इसके नए कुलपती बनाए गया है यह ध्यान रखना है बात करते हैं अगले question है ICC दुआरा हाल हुए महिला के team की कप्तान हर्मन प्रीत कोर पर ICC के नियम के उलंगन के कारण कितने मैचों पर बैन लगाया गया है तो ध्यान रखेगे इनके उपर दो मैचों का बैन लगा देया गया है ठीक है और यह जो है इन्होंने गलती की थी बांगलादेश जब टीम गई थी खेलने बांगलादेश के खिलाप मैच हुए थे उसमें जो गलतियां हुई थी उनके वज़ा से यह बैन इनके उपर इरे अर कुमारी का सेलेक्शन किया गया है और यह घ्राठीवी होगीकुलाद्य जहात्तों की चहरे बनेंगे आगे तो यह इसकी इसका जो है का मंदपम का उद्धगाटन किया गया जो ओप्रा हो सिड्नी से भी बड़ा है इसमें 2700 करोड रुपे जो है लगाई गई है यह कहा इस्ती थे ध्यान रखेगे यह नई दिल्ली मिश्ती थे और आने वाले जी टुएंटी सम्मिट जो जी टुएंटी सम्मिट होगा सिप्तेमबर में इसका परमुक रूप से आयोजन यहीं पे होगा और इसको कहा गया है क्या भारतिय मंदपम ठीक है और यहां पर कुछ डिटेल मैं आप लोगों को बता जता हूँ इसे जड़ी जो भारतिय मंदपम कॉंसेप्ट है यह लिय जो इंस्पिरेशनल दिया गया था उसी के तरत इसका नाम करना किया गया है भारत मंदपम इस तरह के कोशन रेंडमली पुछ ली जाते हैं और जिसका आंसर आप लोगों को पता नहीं होता ठीक है तो वही मैं कोशिस करता हूँ कि आप लोगा कोशन ना चुटे जहां रख इसका जो प्रिंसिपल है वह है थिंक भी थिंक भी ड्रीम भी एक्ट भी ठीक है जब आप बड़ा सोचेंगे तभी आप बड़ा सपना देखेंगे और फिर आप बड़ा काम करेंगे एक ठीक है तो कापी अच्छी इंस्पिरेशनल लाइन जो है यहां पर लिखी गई है ब बार्खन ठांकता चेंपिन सीप की मेजबानी करेगा और आप सबीक पदा हो ठांकता...मनिपूर का मार्साल आट है मनिपूर... है एक और था और अरीक था मल कम मलखम को भी जू आयूत किया गया था लेकिन ये महराष्ठ और आपका मध्य पदेश में प्रमुक्रूप से खेला जाता है तो ये चार प्रमुक्रूप से द्यान रखी जिसको 2013 में सामिया गया था, 2022 में 2022 में जो Hello India Games हुए थे उसमें मुख्य रूप से क्याकिंग क्याकिंग एक जो है नाओं से संबन्दी थे क्याकिंग हो गया और उसके बाद roeing हो गया इनको सामिया गया था और किसको दिया और आपका kenoing kenoing ठीक है के नोई इंगों ठीक है और एक और खेल था जिसका नाम है के नोई सालालों के DNA सालालों ठीक है इसको भी सामिल गया थो स् पोटल एसे तीन ही ध्यान रखना है आपको तीन में ग्रुपाल में ताख़ा कुछक ना हो 2022 में 2022 में किन तीन परमुख गम्स को सामिल 기자 गया है चलुए जो चुका है फरवरी 2022 में और इसमें सामिल किया गया था कि कि खीकर उसके बाद देखोता है केणोईन Kakina कैनोईन ठीकर एक जुसा लों के नोई चालालों ठीकर तुछ है तो यह आपको तीन खेल ध्यान रखना है यह तीनों खेल को 2022 के जो राश्ट्री खेलो इंडिया गेम सुवे थे ना उसमें सामिल किया गया था ठीक है और यहां पर थोड़ा सा बात कर लेते हैं अगर नेशनल गेम की तो इसमें दो गोल्ड जीते हैं अगर धोनगरी में ब्रॉला जीते टिरं डोइंग और अथ्लेटिक्स में यहां पाल्ड़ जाएं जीते थे हैं? आपका राष्ट्रिय खेल नेशनल गेम्स में जो गुजरात में आज थो था 36 वा नेशनल गेम्स में उसमें मैंने जार्खन के बारे में चीनी ताइपे में आज़्ट होने वाले अंडर 19 रगभी सेवन चेंपिन सिप के लिए जार्खन से कितने खिलाडियों का सेलेक्शन जो है किया गया है तो ध्यान रखेगा इसकी में टोटल चार खिलाडियों का सेलेक्शन हो था है चार ओप्सन नहीं है ठीक है मैं चार कर द के दूसरा है अल्शी तनाग यह दोखिलाडि्यमीध में दोखिलाडि कऊं विम्हल में एक नेहा बागे नेह वागय और दूसरी है आपका ओडोक्री के 15 ौडोए ठीक है po ف Duck किविपी अगले सेलेक्श्जन हुआ है किसके लिए अंडर 19 रगभी चेंपिशन सिप जो आय तो इस तरह से हम लोगा कोशन तो खतम हो गया अगला कोशन कहा सा आगा तो चलिए मिलते हैं अगले दिन के करेंट एफसेशन में और जुड़े भी चैनल के साथ डेफिनेटले आप लोगों को फायदा होगा करेंट एफस में अपने जो कॉंसेप्ट उनको बिल्ड अप करने में तो मिलते हैं अगले दिन के करेंट एफस में तब तक के लिए आप सभी लोगों का चैनल से जुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद